जब घड़े पक गए आग बुझ गई भट्टा बोला गया घड़े निकाले गए देखा गया क्या हुआ बच्चों का सबको पता था मर ही गए होंगी राख बन गए होंगी सारे घड़े हटाए गए बच्चे नहीं मिले कुमार कुमारिन की आखां के आशु रुके नहीं उन्हें विश्वास था कि भगवान ने मेरे बच्चनों की रख्चा जरूर की होगी और कुमार कुमारिन दोनों जब अपने ध्यान से जागे और स्वयम ने घड़ा हटा हटा कर देखा तो एक घड़े पर नजर पड़ी जब उस घड़े पर नजर पड़ी तो दूर से ही देखा घड़ा पक चुका था लाल हो चुका था पर उस लाल घड़े में वो बिल्ली कि बच्चे सलामत थे सुरक्ष थे कि लोल कर रहे थे उस कुमार और कुमारिन की स्रद्धा को उसके भक्ती की स्रद्धा को भगवान ने सलामत रखा और प्रहलाद जी ने देखा कि वाह भगवान की भक्ती में इतनी ताकत है कि आग शीतल हो जाती है उस दिन से कुमार कुमा सारें से सिक्षा लेकर और प्रहलाज जी का विश्वास भगवान पर अटूट हो गया और बस नाम जपने लगे श्री गृष्ण स्री गृष्ण श्री मन्ना रायन हरी श्रणम जपने लगे एक दिन प्रहलाज जी के पिता हिरन कश्रपो ने पूछा ये किसका नाम जप रहा है प्रहलाज जी ने कहा ये भगवान का नाम है पिता जी आप भी जपा करो प्रहलाज जी ने कहा आप भी जपो हिरन कश्रपो ने कहा तो मेरे द श्री प्रहलाद जी ने भगवान का नाम जब किया हिरन कश्यकु ने पढ़ने के लिए प्रहलाद जी को भेजा और पढ़कर जब प्रहलाद जी आए तो प्रहलाद जी से पूछा हिरन कश्यकु ने प्रहलाद बेटा तुमने क्या पढ़ाई की प्रहलाज जी ने कहा पिता जी मैंने नौ बातें बढ़िया बढ़िया सिखी भक्ति कितने प्रकार की होती है? नौ पहली भक्ति क्या है? प्रच्छा मैं भगती संता निकर संगा दूसर रतिमम कछा प्रसंगा गुरुपद पंकज सेवा तीसर भगत यमान चौथी भगति ममगुनिगन करहिका पटत जीगान पहली भक्ति है कछा सुनना जो की आप लोग कर रहे हैं दूसरी भक्ति है प्रेम से कछा सुनना भगवान की कछा प्रेम से सुनना तीसरी सेवा भक्ति है सेवा गुरु की सेवा, माता पिता की सेवा सेवा करना कीसरी भग इसलिए सेवा किया करो, सेवा से भगवान drive है, सेवा करो, हाँ, इसलिए हम कहा करते हैं कि आप भी व्रद्धमाओं की सेवा, अन्य चैतरी की सेवा, किया करो, सेवा जरूरी है,